भगवान कृष्ण की मौत कैसे हुई? महाभारत का युद्ध इतिहास के सबसे बड़े धर्मयुद्ध के रूप में देखा जाता है। ये युद्ध हस्तिनापुर के राजा धृतराष्ट्र के पुत्र मोह तथा उनके पुत्रों के अत्यधिक महत्वाकांक्षी होने के कारण लड़ा गया था। महाभारत का यह युद्ध 18 दिन तक चला, जिसमें भारतवर्ष के सबसे अधिक सैनिकों तथा योद्धाओं को अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी थी। 18 दिन तक महाभारत के युद्ध के बाद जब दुर्योधन का अंत होने के बाद उनकी माता गांधारी बहुत दुखी हो गई थी। वह अपने बेटे के शव पर शोक व्यक्त करने के लिए रणभूमि में गई। माता गांधारी महाभारत के युद्ध होने का कारण श्री कृष्ण को मान रही थी, क्योंकि वह जानती थी कि यदि कृष्ण चाहते थे तो ये युद्ध होने से रोक सकते थे। रणभूमि में भगवान कृष्ण और पांडव भी उनके साथ चले गए थे। अपने बेटों की मृत्यु की संतप्त हुई गांधारी ने भगवान कृष्ण को मृत्यु का श्राप दे दिया और कहा कि जैसे हमारे पूरे वंश का नाश हुआ है, वैसे ही यदुवंश का भी विनाश हो जाएगा। भगवान कृष्ण मुस्कुराए और स्वयं पर लगा अभिशाप स्वीकार कर लिया और ठीक छत्तीस वर्षों के बाद उनका अंत एक शिकारी के हाथों हुआ। श्री कृष्ण का एक पुत्र था जिसका नाम सांबा था। एक बार सांबा स्त्री का वेश लेकर अपने दोस्तों के साथ ऋषि विश्वामित्र, दुर्वासा, वशिष्ठ और नारद से मिलने गया। सभी श्री कृष्ण के साथ एक औपचारिक बैठक में शामिल होने के लिए द्वारका आए। स्त्री के वेश में सांबा ने ऋषियों से कहा कि वह गर्भवती है, उसे बताए कि उसे गर्भ में बच्चे का लिंग क्या है। उनसे एक ऋषि ने इस खेल को समझ लिया और क्रोधित होकर सांबा को श्राप दे दिया, लोहे के तीर को जन्म देगा जिससे उसके कुल और साम्राज्य का विनाश होगा। सांबा ने सारी घटना उग्रसेन को बताई। उग्रसेन ने सांबा से कहा कि इस तांबे के तीर का चूर्ण बनाकर प्रभास नदी में प्रवाहित कर दे, इस तरह उन्हें श्राप से छुटकारा मिल जाएगा। सांबा ने सब कुछ उग्रसेन के कहे अनुसार ही किया। साथ ही उग्रसेन ने यह भी आदेश पारित कर दिया कि यादव राज्य में किसी भी प्रकार की नशीली सामग्रियों का न तो उत्पादन किया जाएगा और न ही वितरण होगा। इस घटना के बाद द्वारका के लोगों ने विभिन्न अशुभ संकेतों का अनुभव किया। सुदर्शन चक्र कृष्ण के शंख, उनके रथ और बलराम के हल का अदृश्य हो जाना, अपराधों और पापों में बढ़ोतरी होना, लाज शर्म जैसी चीजों का समाप्त हो जाना, स्त्रियों द्वारा अपने पवित्र पतियों और पुरुषों द्वारा अपनी पत्नियों के साथ विश्वासघात करना आदि। मदिरा के नशे में चूर सात्यकि कृतवर्मा के पास पहुंचा और अश्वत्थामा को मारने की साजिश रचने और पांडव सेना के सोते हुए सिपाहियों की हत्या करने उसकी आलोचना करने लगा। कृतवर्मा ने भी सात्यकि पर आरोप मढ़ने शुरू कर दिया। बहस बढ़ती गई। इसी दौरान सात्यकि के हाथ से कृतवर्मा की हत्या हो गई। कृतवर्मा की हत्या करने के अपराध में अन्य यादवों ने मिलकर सात्यकि को मौत के घाट उतार दिया। जब कृष्ण इस बात का पता चला तो वहां प्रकट हुए और एक घास को हाथ में उठा लिया। घास से एक चढ़ में परिवर्तित हो गई। इसे कृष्ण ने दोषियों को सजा दी। मदिरा के नशे में चूर सभी ने घास को अपने हाथों में लिया और सभी के हाथों में मौजूद घास लोहे की छड़ बन गई, जिससे सभी लोग आपस में ही भिड़ गए और एक दूसरे को मारने लगे।
वरभू दारू कृष्ण के अलावा अन्य सभी लोग मारे गए। बलराम इस उपद्रव का हिस्सा नहीं, इसलिए वो बच गए। कुछ समय बाद बभ्रु और बलराम की मृत्यु हो गई, जिसके बाद कृष्ण ने दारुक को पांडुओं के पास भेजा और कहा कि अर्जुन को सारी घटना बताकर उसे मदद लेकर आए। दारुक इंद्रप्रस्थ की ओर रवाना हो गया। पीछे से श्री कृष्ण ने अपना देह त्याग दिया। कृष्ण की मृत्यु की घटना प्रभास नदी से ही जुड़ी है। लोहे की छड़ का चूर्ण बनाया गया। लोहे की छड़ का चूर्ण एक मछली से मछली ने निगल लिया और उसके पेट में जाकर धातु का एक टुकड़ा बन गया। जीरो नामक शिकारी ने उस मछली को पकड़ा, उसके शरीर से निकले धातु के टुकड़े को नुकीला कर तीर का निर्माण किया। कृष्ण वन में बैठे ध्यान में लीन थे। जीरो को लगा कि वह कोई हिरण है। कृष्ण पर तीर चला दिया, इससे कृष्ण की मृत्यु हुई। कुछ समय बाद अर्जुन मदद लेकर द्वारका पहुंचे। कृष्ण की मृत्यु की खबर पाकर अत्यंत दुखी हो गई। कृष्ण के जाने के बाद द्वारका में उसकी सोलह हजार रानियां, कुछ महिलाएं, वृद्ध और बालक शेष रह गई। सभी इंद्रप्रस्थ के लिए रवाना हो गए। परंतु जैसे ही लोग द्वारका छोड़ के तैयार हुए तो जल का स्तर बढ़ने लगा। मलेच्छ और डाकुओं ने द्वारका पर आक्रमण कर दिया। अर्जुन उनकी सहायता करने के लिए अस्त्र चलाने लगे तो वे सभी मंत्र भूल गए। द्वारका नगरी पानी में जलमग्न हो गई। अर्जुन श्री कृष्ण की कुछ रानियां और शेष प्रजा को लेकर इंद्रप्रस्थ आ गई। वापस आकर सारी घटना युधिष्ठिर को बताई। भगवान कृष्ण का पूरा यादव वंश धीरे धीरे समाप्त हो गया और द्वारिका समुद्र में डूब गई, जहाँ वह सभी अभी भी है। गांधारी द्वारा इस कृष्ण को दिए गए श्राप के कारण पूरा यदुवंश समाप्त हो गया। बोलो श्री कृष्ण चंद्र भगवान की।